Shit यार, आप तो मुझे फुल चेकआउट मार रहे हो।
No, I am sorry, I didn't mean to objectify you. I was.
कोई ऑब्जेक्शन नहीं है जी, ताड़ लो जितना ताड़ना, देखने की चीज है बड़ी।
दोस्तों बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री की newest love story film Rocky aur Rani ki prem kahani, जो कि दोस्तों वाकई में कमाल धमाल और बवाल होने वाली है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, किस लिए बोल रहा हूँ, किस कारण से बोल रहा हूँ, चलिए दोस्तों आपको बताते हैं। दोस्तों हम बात करेंगे इस मूवी के बजट के बारे में, स्क्रीन काउंटिंग के बारे में, इस मूवी को हम सभी के बीच में कितनी स्क्रीन के ऊपर रिलीज करा गया है, मूवी की ऑक्यूपेंसी कितनी है, मूवी की अभी तक की एडवांस बुकिंग क्या है, और दोस्तों इस मूवी ने किस किस फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है, साथ ही साथ में ये फिल्म आज के दिन कितने करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है। तो चलिए दोस्तों, मेरा नाम है Aakash, आप देख रहे हैं Av box office. अगर आप भी रणवीर सिंह के फैन हैं और जानना चाहते हैं मूवी के पब्लिक रिव्यू और box office collection, तो आपके हमारे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। दोस्तों अगर हम बात करें Rocky और Rani ki prem kahani मूवी की अपडेट के बारे में, तो दोस्तों मूवी के अंदर आपको Ranveer Singh, Alia Bhatt, धर्मेंद्र सर और जया बच्चन जैसे और भी कई सारे बेहतरीन और दमदार और शानदार शानदार कलेक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं, जिसके अंदर आपको डायरेक्शन देखने के लिए मिलेगी करण जौहर सर की। और दोस्तों खुशी की बात तो यह है कि इस मूवी के अंदर पैसा भी करण जौहर सर ने ही लगाया है। ऐसे में अगर बात करी जाए कि Rocky और Rani ki prem kahani हम सभी के बीच में कितनी बड़ी ब्लॉकबस्टर हो सकती है या फिर हो सकती है काफ़ी बड़ी फ्लॉप, तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस मूवी के अंदर आपको रणवीर सिंह और आलिया भट्ट दोनों ही रिच फैमिली से बिलोंग करते हुए नजर आ जाएंगे। पर दोस्तों मूवी की खास बात यह है कि यहाँ पर जो रणवीर सिंह की फैमिली है वो अपने रीति रिवाजों के हिसाब से जीती है, उनका जो इतिहास है वो राजपूताना है और दोस्तों वो रहते भी उसी अंदाज से हैं। वहीं पर दोस्तों आलिया भट्ट जिनकी फैमिली मॉडर्न है और दोस्तों वो भी एक काफ़ी रिच फैमिली से है और दोस्तों वो लग्जरियस ज़िंदगी जीना तो पसंद करते हैं बाकी स्टाइल से। ऐसे में दोस्तों दोनों की फैमिली की जो सोच विचार है वो काफ़ी ज़्यादा अलग है और दोस्तों ऐसे में आलिया भट्ट और रणवीर सिंह को हो जाता है प्यार। अब दोस्तों दोनों को ही एक साथ में रहना है तो दोनों को ही एक दूसरे की फैमिली को एक्सेप्ट करना होगा। तो ऐसे में रणवीर सिंह आलिया भट्ट की फैमिली के साथ में जाके एंजॉय करते हैं। वहीं पर दोस्तों आलिया भट्ट रणवीर सिंह की फैमिली के पास जाती है और दोस्तों उनको मनाने की कोशिश करती है। ऐसे में दोस्तों दोनों ही अपनी जगह पे काफ़ी ज़्यादा नाकाम हो जाते हैं और दोस्तों आखिरी में उनकी कहानी और दोस्तों उनकी लव स्टोरी में कैसे ट्विस्ट आता है वो आपको मूवी के अंदर देखने के लिए मिलेगा। पर दोस्तों बात करी जाए कि मूवी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, तो जी हाँ मूवी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, आपको काफ़ी ज़्यादा हंसाने वाली है, क्योंकि दोस्तों आईएमडी ने इस मूवी को पाँच में से 3.5 स्टार की रेटिंग दी है, तरुण आदर्श ने इस मूवी को पाँच में से टू स्टार की रेटिंग दी है और दोस्तों इस मूवी को और भी कई सारे बड़े बड़े एक्टर्स ने टेन आउट ऑफ सिक्स स्टार की रेटिंग दी है, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यह मूवी आपको box office पे वन टाइम वॉच तो बना के रखती है। ऐसे में अगर बात करी जाए कि Rocky और Rani ki prem kahani मूवी का बजट कितना है, तो आपको जानकारी के लिए बता दें कि मूवी का जो एग्जैक्ट बजट है वो है 120 करोड़ रुपए। पर दोस्तों मूवी का पोस्ट प्रोडक्शन कास्ट और प्रमोशन का जो खर्चा है वो बैठा है 40 करोड़ रुपए, यानी कि मूवी का बजट जो टोटल है वो बैठ जाता है एक सौ करोड़ रुपए। और इसी के साथ में इस मूवी का जो रन टाइम है वो बताया जा रहा है दो घंटे सड़सठ मिनट का, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये फिल्म लगभग तीन घंटे के आसपास की आपको देखने के लिए मिलेगी। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बढ़े कि Rocky और Rani ki prem kahani को हमारे इंडिया और ओवरसीज यानी कि विदेशी मार्केट में कितनी स्क्रीन्स के ऊपर रिलीज करा जा रहा है, तो Rocky और Rani को हमारे इंडिया में लगभग 2800 स्क्रीन्स के ऊपर रिलीज करा जाएगा। वहीं पर दोस्तों विदेशी मार्केट में इस मूवी को 800 स्क्रीनें मिली है, यानी कि टोटली ये फिल्म 3600 स्क्रीन्स के ऊपर रिलीज करी जाएगी, जो कि दोस्तों एक काफ़ी अच्छी बात है। इसी के साथ दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म की एडवांस बुकिंग की, तो उसके पहले आपको बताना चाहेंगे कि इस मूवी की जो एडवांस बुकिंग है वो दोस्तों ऑनलाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने के लिए नहीं मिली, क्योंकि दोस्तों इससे ज़्यादा टिकटें हम सभी के बीच में सत्य प्रेम की कथा और दोस्तों जरा हटके जरा बच्चे के की देखने के लिए मिली थी। और दोस्तों दोनों ही फिल्म box office के ऊपर ब्लॉकबस्टर निकली है। ऐसे में अगर बात करें कि Rocky और Rani ki prem kahani हम सभी के बीच में कितने करोड़ रुपए कमा चुकी है एडवांस बुकिंग में, तो दोस्तों एडवांस बुकिंग में इंडिया नेट कलेक्शन दो करोड़ पंचानवे लाख रुपए का रहा और एडवांस ग्रॉस कलेक्शन तीन करोड़ पचपन लाख रुपए का देखने के लिए मिल रहा है, जिसके चलते दोस्तों इस फिल्म की जो मॉर्निंग की ऑक्यूपेंसी है आज की लगभग आठ परसेंट की देखने के लिए मिल रही है, आफ्टरनून की ऑक्यूपेंसी चौदह परसेंट की देखने के लिए मिल रही है, इवनिंग की ऑक्यूपेंसी बीस परसेंट की देखने के लिए मिल रही है और दोस्तों नाइट की ऑक्यूपेंसी एक बार फिर से डाउन होते हुए लगभग दस परसेंट की देखने के लिए मिल रही है, जिससे कहना गलत नहीं होगा कि Rocky और Rani ki prem kahani अपने पहले दिन तेरह से चौदह करोड़ रुपए तक की ओपनिंग लेगी। पर दोस्तों पूरी की पूरी बात डिपेंड करती है मूवी के रिव्यूज पे, जो कि है पब्लिक रिव्यूज। अगर दोस्तों मूवी के पब्लिक रिव्यू काफी ज्यादा अच्छे निकले तो यकीन मानिए कि मूवी एक काफी बड़ी ब्लॉकबस्टर होने वाली है। और अगर दोस्तों मूवी के रिव्यूज अच्छे निकल के नहीं आए तो बात मानिए कि ये मूवी हम सभी के बीच में एक काफी बड़ी मुंह के खाने वाली है, क्योंकि दोस्तों मूवी का बजट है एक सौ साठ करोड़ रुपए, तो मूवी को ब्लॉकबस्टर होने के लिए लगभग तीन सौ से ज़्यादा करोड़ रुपए का कारोबार करना होगा। वहीं पर दोस्तों सुपर हिट होने के लिए मूवी को लगभग दो सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा कमाना होंगे और दोस्तों मूवी को हिट होने के लिए एक सौ सत्तर करोड़ रुपए का आंकड़ा पार करना होगा। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि Rocky और Rani अपने पहले दिन कितने करोड़ रुपए की ओपनिंग लेगी? दस करोड़, बीस करोड़, तीस करोड़ या फिर चालीस करोड़? कमेंट करके जरूर बताइएगा। और ऐसे ही बेहतरीन और दमदार अपडेट जानने के लिए आपके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको आने वाली बड़ी-बड़ी फिल्मों की सभी अपडेट मिलेगी शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। ध्यान रखिएगा अपना और अपने माता-पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।